Greetings of the day students, hope you all are doing good. Welcome to the one stop solution for every commerce query you have. MEPL आपके सारे कॉमर्स क्वेरी को डील करता है, चाहे वो 11 12 हो, चाहे वो B. Com हो, चाहे वो प्रोफेशनल लेवल पे ही क्यों ना हो। और ये जो आप मेरे पीछे स्क्रीन स्क्रॉल होते हुए देख रहे हैं, ये स्टार स्टूडेंट्स हैं जो कि फाउंडेशन, इंटर, फाइनल सब जगह पे इन्होंने अपने झंडे गाड़े हैं और सब मोहित सर के अंडर गाइडेड थे, ठीक है। और ये हमारा चैनल है MEPL Commerce Hub. ये चैनल पे आपको सारे वीडियोस मिलेंगे related to 11 12, B.Com and CUET। तीनों ही इंपॉर्टेंट है और तीनों के ही सारे जो क्रंच है वो आपको एक ही जगह पे मिलेंगे। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं लास्ट में एक ऐसी चीज बताने वाला हूं जो आपको सुन के मजा ही आ जाएगा। और वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें and don't forget to like it. तो वीडियो में मैं आपको क्या बताने वाला हूं, CISC का जो सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस आया है, CISC ने आपको लास्ट में, जो कि ISC बोर्ड भी हम लोग बोलते हैं इन शॉर्ट, आपके लिए नोटिस लेकर आया था कि बॉस हम लोग एनालिटिकल पेपर लेने वाले हैं, कोर, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव सब तरह का पेपर में डाल देंगे, एकदम कोर कॉन्सेप्ट होगा आपका। अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो ही आप आंसर कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे। और यही सेम चीज ISC उसके साथ एकदम जोर शोर से है। लास्ट वीक उन्होंने बताया मैं लूंगा, इस वीक उन्होंने स्पेसिमेन पेपर भी रिलीज कर दिया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Specimen Paper Released है, main subjects of commerce going on, second row में इकोनॉमिक्स और B, BST का आ गया है। उसके बाद थर्ड रो में, थर्ड में कॉमर्स आपको दिख ही रहा होगा और लास्ट में आपको मैथमेटिक्स दिख रहा है। तो ये सारे रिलीज हो गए हैं। अकाउंट्स भाई साहब बचे हुए हैं, तो शेर है, देर से आएगा, बट चिंता मत करिए, वो जब आएगा तो MEPL आपको जरूर इन्फॉर्म करेगा कि मैं आ गया हूं। फटाफट से एनरोलमेंट ले लेने का। और ये हमारा चैनल है, ये मैंने आपको बता दिया है, फटाफट से जाइए और इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा MEPL classes का वेबसाइट है, जैसे वो CISC का वेबसाइट है, ये MEPL classes का वेबसाइट है। इसमें आप देख सकते हैं आपके जो क्लासेस हैं class 12 के आप एनरोल कर सकते हैं। और कैटेगरीज में फेस टू फेस जाएंगे, कैटेगरीज में शोभा बाजार, सॉरी कैटेगरीज में शोभा बाजार, बैक चलते हैं। कैटेगरीज में आप शोभा बाजार गए, शोभा बाजार में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो क्लासेस है, फॉर एग्जांपल डेस्कटॉप वाला है तो डेस्कटॉप में क्लिक करते हैं। आप यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे देखिए आपका सब्जेक्ट है कि accounts, business studies, economics and entrepreneurship, ठीक है। जिनका मैथ्स स्टूडेंट नहीं है, नॉन मैथ्स है, उनके लिए है ये। और जो लोग का मैथ्स होगा वो मैथ्स वाला स्क्रॉल में चेक कर लेंगे। और हमेशा ध्यान रखिएगा गूगल ड्राइव और फोन में कंपेयर करना सीखेगा। क्लासेस फोन से ही होंगे। अगर आपको बैकअप चाहिए तो गूगल ड्राइव में तो डेस्कटॉप वाला फोटो लीजिएगा, अगर आपको फोन में चाहिए तो फोन वाला लीजिएगा। और आप 9 मंथ्स का लेंगे, क्यों? क्योंकि एक साल वाला कोर्स तो आप बचा नहीं है बॉस। तो 9 मंथ्स वाला हम लोग ने क्लिक किया, नेक्स्ट डिटेल्स भर लिया, नेक्स्ट नेक्स्ट करने के बाद आप देख रहे हैं आपके लिए एकदम परफेक्ट ऑफर है, 12% ऑफ। क्यों भाई साहब? MEPL 12 साल का हो गया, तो आपके लिए 12% ऑफ है, जिसके कारण आपका फीस 12,000 हो जाएगा 9 मंथ्स के लिए, एकदम मिनिमम ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। आप अगर कैलकुलेट भी करेंगे ढंग से तो ये बहुत रेयर है, 4 सब्जेक्ट का 12,000 और 9 मंथ्स, अगर आप ढंग से कैलकुलेट करेंगे तो मिनिमम 1000 भी नहीं आने वाला है एक सब्जेक्ट का पर मंथ, ठीक है। तो ये हो गया आपका सारा डिटेल्स। अब हम लोग आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज में कि सर पेपर कैसा है। जैसे मैथमेटिक्स का पेपर लेता हूं, P and Q are two matrices, P plus Q transpose is equals to this. If P is equals to this then which of the following is Q. तो बहुत सिंपल है ये क्वेश्चन, थोड़ा स्क्रीन में बोल्ड कर देता हूं ताकि आपको क्लियरली दिख जाए। ये देखिए मैट्रिक्स का बहुत कॉमन क्वेश्चन है, P का वैल्यू दे दिया आपको, Q का निकालना है और ट्रांसपोज करने के बाद ये आना चाहिए। तो सबसे पहले आप इसको खुद ही ट्रांसपोज कर दीजिए, कितना हो जाएगा सेवन थ्री माइनस एट जीरो, और P का वैल्यू कितना है माइनस वन, तो ये हो जाएगा सिक्स, Q का वैल्यू पहला हो जाएगा सिक्स। चलिए मैं थोड़ा सा मिस्टेक कर रहा हूँ, ये माइनस वन है तो ये कितना होना चाहिए, ये होना चाहिए एट, क्योंकि minus one plus eight is seven, तो पहला आंसर होगा एट। ये सही है, ये गलत है, और ये दोनों भी सही हो सकता है। सेकेंड में चलते हैं, वन प्लस टू is three, तो सेकेंड आंसर होना चाहिए टू, तो ये तो गलत हो गया, ये सही हो सकता है, ये भी गलत हो गया, मेरा आंसर ये है। बाकी मुझे चेक करने का दरकार ही नहीं है, मैं क्यों करूं, क्या मैं पागल हूं, क्या मेरे में बुद्धि नहीं है? आगे का आंसर सही होगा ये मैं गारंटी दे सकता हूं, या फिर क्वेश्चन ही गलत होगा, क्योंकि पहले दो केसेस में स्लॉट आउट हो गए। इसको बोलते हैं केबीसी फिफ्टी फिफ्टी। मैंने पहले एक ऑप्शन उड़ाया 25% ऑफ, दूसरे दो ऑप्शन उड़ाए 67% ऑफ, और लास्ट में बचा चार में से एक ऑप्शन, वो मेरा आंसर करेक्ट है, डैम श्योर हूं। तो इस तरीके से आप पेपर अटेम्प्ट करेंगे और इसी तरीके से MEPL भी आपको पढ़ाता है। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन मैथ्स का जो मैंने आपको समझाया। हालांकि इसके ऊपर जो मेन बड़े-बड़े क्वेश्चन है वो तो वैसे ही रहेंगे। पेपर पैटर्न ये देखिए, बाप रे, ग्राफ भी पूछना चालू कर दिया। तो इस तरीके के चीजों को लेकर MEPL पहले से ही सतर्क था। मैंने हमेशा से देखा है कि ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स को ग्राफ का जरूरत नहीं है, बट मैं फिर भी ग्राफ का एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन वीडियो लेता हूं जिसमें मैं ग्राफ के बारे में समझाता हूं कि ये ग्राफ अगर ऐसे ऊपर जा रहा है तो ये क्या मतलब है। आपने देखा होगा इकोनॉमिक्स में भी ये कर्व है, टीपी कर्व, ठीक है, थोड़ा सा डिस्टर्बिंगली बना होगा, हल्का सा फुल्का सा। अभी टीपी कर्व का ग्राफ मैथमेटिकली एक्सप्लेन करना बहुत इंपॉसिबल हो जाता है एक इकोनॉमिक्स स्टूडेंट के लिए, और मैथ स्टूडेंट बोलते हैं सर मेरे को इकोनॉमिक्स में क्या ही जरूरत पड़ेगा तो मैं क्यों ही पढ़ूं। तो ये कर्व में ये पॉइंट क्या है, यहाँ पे क्या सिचुएशन है, यहाँ पे क्या सिचुएशन है, कौन कॉन्वेक्स है, कौन कॉन्केव है, मैथमेटिकली क्या इंप्लीकेशन है, सब हम लोग MEPL में डिस्कस करते हैं। तो ये सारी चीजें मैथमेटिक्स की आप देख सकते हैं, ये स्पेसिमेन पेपर में आ चुका है, तो ये आपको आना चाहिए। एरो डायग्राम जिसका नाम है मैपिंग, वो भी मैं क्लासेस में रिलेशन फंक्शन में पढ़ा चुका हूं। तो ऐसा और मजेदार कॉन्सेप्ट को लेके हम लोग MEPL में हर दिन ये चीज करते रहते हैं कि कैसे आप समझे। जैसे ये वाला कर्व, अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने बताया था कि CISC क्या करने वाला पेपर के साथ, उसमें मैंने बताया था टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम है, मार्जिनल यूटिलिटी जीरो है। इसके बारे में आप क्वेश्चन पढ़ते हैं जितना मेरे को आइडिया है। Read to the graph given below and determine the behavior of TU as MU decreases up to point B. TU increases up to a limit and remains positive. TU reaches a limit and remains positive. Accepted है, total utility कभी नेगेटिव नहीं होता है, तो सही है ये। TU increases at an increasing rate, ये गलत है। TU increase करता है as an increasing rate, but हमेशा नहीं। तो TU increases at an increasing rate, ये स्टेटमेंट बहुत गलत है। और थोड़ा रेफर करते क्वेश्चन को ताकि और कॉन्सेप्ट क्लियर हो। Refer to the graph given below and determine the behavior of TU as MU decreases up to the point B.
Up to the point B मतलब पॉइंट बी ये वाला सिचुएशन पे बताना है। तो T increase up to a limit and remains positive, ये करेक्ट है। ये statement TU increases at increasing rate, फिर तो ये भी सही है। TU increases at a diminishing rate, ये गलत है। TU is at a point of satiety, तो ये पॉइंट सही है। तो क्वेश्चन पूछा क्या मेरे से पहले वो तो देखें हम। Refer to the graph given below and determine the behavior of TU as MU decreases up to the point B. TU is at a point of satiety, ये ज्यादा आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि देखिए इसमें आपसे पोजीशन क्या पूछा है। सबसे पहला बात तो मैं आपको TU का कर्व एक्सप्लेन कर देता हूं फटाक से। ये जो कर्व है ना, इस पॉइंट पे इसको बोलते हैं इन्फ्लेक्शन पॉइंट। इस पॉइंट पे ये बढ़ रहा है बढ़ते हुए रेट में, तो बी ऑप्शन करेक्ट है। इस रेट में वो बढ़ रहा है घटते हुए रेट में, तो ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। और थर्ड पॉइंट पे it is at a point of satiety, मतलब उस पॉइंट पे जाके वो हाईएस्ट अचीव करता है मैक्सिमम, मतलब हाईएस्ट सेटिस्फैक्शन, जिसको सैचुरेशन पॉइंट बोलते हैं या सैचुएटी भी बोलते हैं। To increase up to a limit and remain positive, वहां जाके वो नीचे भी गिरता है, तो ये पॉइंट थोड़ा ज्यादा सही नहीं होगा। तो चारों ही पॉइंट गलत नहीं है, बट क्वेश्चन के हिसाब से आंसर डी करेक्ट है। तो इसी तरीके से हम लोग MEPL में भी डिस्कस करते हैं, क्योंकि जब मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि ये सारी पॉइंट्स ऑफ क्रंच है, तो यही पॉइंट्स ऑफ क्रंच को लेके चारों क्वेश्चन एक ही में डाल दिया उन्होंने। तो आप समझ सकते हैं किस लेवल की पढ़ाई होने वाली है। और आगे जाके आप देखेंगे वन मार्क्स के भी क्वेश्चन है, फिर टू मार्क्स के भी क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स के भी क्वेश्चन है, इंडल्जिंग इन फोर और टू, और कभी-कभी सिक्स भी है। तो लॉन्गर क्वेश्चंस भी है, शॉर्टर भी है। तो हर चीज का इंप्लीकेशन ये लेकर आया आपके साथ। तो आप MEPL पे आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि ये सारी चीजें हम लोग हमेशा डिस्कस करते हैं। और ऐसा डिस्कशन इसीलिए जरूरी है क्योंकि मैं खाली हमेशा पहले भी जब पढ़ता था तो ऐसा नहीं था कि मैं पढ़ लिया तो समझ गया, उसके अंदर में क्या है वो भी पढ़ना बहुत जरूरी है। मिलते हैं क्लासेस में, तब तक के लिए bye bye. Don't forget to like it.